बड़ी और एहम खबर पीली भीट से हैं जहां बंडा पुलिस की कर्टूत देखने को मिली है भूप सिंग गुलिया निवासी इकलाग मुहम्मद ने बताया है कि मेरी दुकान शाजहापूर बार्डर पर है और मेरा घर पीली भीट के तैसिल पूरण पूर में लगता है अखलाग एहमद ने इमकार किया तो सिपाईों ने जवरदस्ती गाड़ी में डाल कर कोतवाली ले गए फिर वहाँ 90,000 की डिमांड करने ले गए फिर सिपाई बोले अब साहब से बात करिये फिर कोतवाल मौदय बोले 90,000 देना होगा नहीं तो मैं आपको जेल बेज दूँगा फिर अफलाग मौद ने अपने परिवार वालों को फोन किया और जो बहू के जेवरात थे वो गिरवी डाल कर 90,000 रुपय पुलिस को दिये फिर भी अफलाग मौद के बेटे को पुलिस ने फर्दी चोरी के मामले में जेल बेज दिया बंड़ा पुलिस की कर्तूत देखने को लगातार मिल रही है वही बंड़ा पुलिस की कारिशेली पर सवाल उठ रहे है सरकार भले ही यूपी पुलिस को इमानदारी का पाट पढ़ाती हो लेकिन थाना परवारी है कि सुधरने का नाम नहीं ले रहे है आए दिल लोगों से मोटी वसूली करते हैं जूटे मुकदमे में फसा कर जेल भेजने का कारिक किया जा रहा है ये बंड़ा पुलिस का नया कारणामा देखने को मिल रहा है क्या नाम है आपका? मेरा नाम मौनिसा है मौनिसाज जी यहां क्या हुआ है जो आप लोगों कितना विल लगाए है क्या मामला है पुगाई है मेरा देवर बेकसूर है तेरा तारीक को पुलिस वाले एकदम आके पकड़ के लेके गए है एकदम धावा मारा आके है पुलिस वालों ने कहा के थे पुलिस वाले बंडा के थे नाम नहीं पता पुलिस वालों के है और शिपाई का नम कुछ बंदर मनोच कुमार इस्पेटर मनोच कुमार और मेरा देवर दो लाग था एक लाग में अपने बेच के अपने देवर को चुड़वाना चाहते थे मेरे देवर को नहीं चोड़ा, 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 और मेरा पांचो टेम का नमाजी है देवर और बहुत कस्व बहुत है कौन से काओ का मान लाई है यह दूप सिंग गुलड़िया ब्यूर रिपोर्ट नियोज अब भारत